Hello friends, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट न्यूज़ के ऊपर। अभी टाइम पर मार्केट में जो बड़ी अपडेट्स होगी उसे कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि Telegram Channel मैंने आप सभी के लिए शुरू कर रखा है, तो आप उसे ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी या फिर चैनल के अबाउट सेक्शन में लिंक मिल जाएगी, जहां से ठीक लगे वहां से आप ज्वाइन कर लो। ज्वाइन करने से बेनिफिट, मार्केट में कोई भी अपडेट आती है या किसी भी तरह की कोई भी न्यूज आती है, हर टाइम पॉसिबल नहीं होता है वीडियोस बना पाना आप सभी के लिए, बट इंस्टेंट अपडेट आपको वहाँ पे मिल जाएगी। साथ ही साथ और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन नॉलेज जो है आपको मार्केट से रिगार्डिंग में प्रोवाइड कर दी जाएगी। और टाइम टू टाइम जैसे जैसे और भी लोग जुड़ते जाएंगे, बहुत सारी चीज़ें नई शुरू कर दी जाएंगी। तो इसलिए मतलब बेनिफिट है और फ्री है, तो आप ज्वाइन कर लो। तो चलो फ्रेंड्स, अगर मान लो काम नहीं करती है लिंक, तो आपको टेलीग्राम पे जाके वाई सी ई लिखना है और यूट्यूब लिख के ये सर्च करोगे तो आपको मेरी ये Telegram Channel है वो दिख जाएगी। तो चलो फ्रेंड्स, इस तरह से आप सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स बात करें फियर एंड ग्रीड इंडेक्स के बारे में, तो ये मीटर थर्टीन पर है आज के दिन, और अभी भी मार्केट में एक्सट्रीम लेवल का जो फियर है बना हुआ है। जब तक मार्केट जो है थर्टी थाउजेंड वाला और ट्वेंटी एट थाउजेंड वाला रेंज जो है बी टी सी वो छोड़ के कुछ कम से कम थर्टी फाइव थर्टी फोर कुछ ज़्यादा ऊपर पंप नहीं करता है तब तक। तो फ्रेंड्स बात करें अगर ओवरऑल मार्केट कैप की, तो one point two eight trillion देखने को मिल रही है। वहीं आज जो है चार परसेंट की मतलब सॉरी ग्रोथ जो है मार्केट में देखने को मिल रही है। और बात करें थोड़ी सी प्राइस की, तो यहाँ पर आप देखो B T C again thirty one thousand में इंटर कर चुका है और यहाँ पर एट्टीन थाउजेंड के ऊपर मतलब लगभग लगभग नाइनटीन थाउजेंड के थोड़ा से करीब में चल रहा है इथेरियम, सॉरी नाइनटीन हंड्रेड के करीब में चल रहा है। तो फ्रेंड्स बात करें हम लोग सबसे पहले वाले न्यूज़ के ऊपर, तो आप देखो जो गोल्डमैन सैक्स के प्रेसिडेंट है, इन्होंने वार्न की मतलब चेतावनी दी कि जो अभूतपूर्व इकोनॉमिक जो शॉक्स है, मतलब इकोनॉमिक एक तरह से आर्थिक जो झटका झटके या संकट मान लो, और जो टफर टाइम है वो आने वाला है, मतलब आगे में है। टफर टाइम मतलब आप समझिए कि इस, इसको यहाँ पर ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स आएंगे अब थोड़ा नीचे डिटेल्स में, तो यहाँ पर देखो जो आपको ग्लोबल इन्वेस्टमेंट बैंक है ग्लोबल सच, इसके जो प्रेसिडेंट और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर है, इन्होंने वार्न किया, जैसा कि जो मैंने अभी ऊपर में बताया सेम वही चीज़ें यहाँ पर आपको लिखी हुई है। साथ ही साथ इन्हों इनके स्टेटमेंट जो है, इन्होंने यहाँ पे बोला जे पी मॉर्गन के सी ई ओ कि hurricane is coming our way. अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है, जैसे इन्होंने ये बातें बोली और अभी इनका जो जे पी मॉर्गन के सी ई ओ का जो स्टेटमेंट निकल कर आया था, इन दोनों के स्टेटमेंट जो इकोज कर रहे हैं एक एक दूसरे से आप समझ लो सिमिलरिटी दिखाई जा रही है। यहाँ पर इन्होंने बोला था कि ह्यूरिकेन मतलब एक तरह से तूफान आप मान लो, आंधी मान लो या बड़ा वाला बाउंडर मान लो कि वो जो है आ रही है रास्ते में। तो ये सारी चीज़ें किस चीज़ को लेकर टारगेट की जा रही है, तो आपको यू एस की जो इकोनॉमी है, यू एस की जो सेविंग फंड है, तो इस तरह से यू एस का जो ट्रेजरी है उस पर थोड़ी सी संकट आते देखने को मिल रही है और उसका अमाउंट काफ़ी लो देखने को मिल रहा है। और भी बहुत सारे इंडिकेटर है जो कि ये शो कर रहे हैं कि यू एस का जो आने वाला एक से डेढ़ साल है वो दिक्कत में रहने वाला है। उसका रीज़न है इन्फ्लेशन जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और वहाँ की वही इकोनॉमिक जो कंडीशन है वो ज़्यादा अच्छी नहीं है, जिस कारण से अलग अलग जो लोग हैं वो वार्निंग दे रहे हैं अलग अलग तरह से अपने अपने अंदाज में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब बोला जा रहा है कि जो गोल्डमैन सैक्स के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने थर्सडे के दिन में आपको जो है अपनी जो राय विचार है उसको रखा, किस चीज़ के रिगार्डिंग में, तो यू एस इकोनॉमी के रिगार्डिंग में। एट अ बैंकिंग कॉन्फ्रेंस, कोई बैंकिंग कॉन्फ्रेंस हुई थी थर्सडे के दिन, वहाँ पर इन्होंने अपने बात को जो है रखा था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसे करता हूँ हाईलाइट, आप इसे देख सकते हो। उसके बाद से फ्रेंड्स लगभग चीज़ें समझ में आ चुकी है कि ये भी वार्निंग कर रहे हैं यू एस इकोनॉमी को लेकर, और इनको लगता है कि भाई आने वाला जो समय होगा वो टफ होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख लो, इन्होंने यही बोला कि जो ये उम्मीद करते हैं कि जो आने वाला समय है इकोनॉमिक के मामले में वो क्या है, तो टफर होने वाला है। और no question we are seeing a tougher capital market environment. और यहाँ पे इनका कहना है कि हम लोग टफर कैपिटल मार्केट का जो इन्वायरमेंट बना हुआ है वो हम लोग देखने वाले हैं, इसमें मतलब कोई डाउट या कोई क्वेश्चन वाली बात नहीं है, मतलब इनका ज़्यादा ऐसा चांस है कि ऐसा होगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है देखने को मिल रही है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि जिस तरह से एलन मस्क ने बोला था, इन्होंने भी मार्केट के बारे में कि सुपर बैड फीलिंग है यू एस के इकोनॉमी को लेकर, और जो इन्फ्लेशन है या मतलब सॉरी जो रिसेशन है मतलब मंदी है, ये आपको आएगी और कब तक रहेगी, तो एक साल से डेढ़ साल तक। तो यही सब चीज़ें हैं नीचे में। तो चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस अपडेट के ऊपर, तो यहाँ पर यू एस के जो रेगुलेटर हैं, यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो इन्वेस्टर्स के तरह से जिस तरह से रिपोर्ट निकल कर आ रही है कि उन्होंने लगभग वन बिलियन डॉलर जो है crypto में स्कैम जो हुई है दो हज़ार इक्कीस तक, मतलब दो हज़ार इक्कीस तक जितनी स्कैम हुई है उसमें लगभग यू एस के जो इन्वेस्टर इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने इतने बड़े अमाउंट को जो है लॉस किया है crypto मार्केट में स्कैम के कारण से। अब फ्रेंड्स यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो U S federal trade commission है उसने रिवील की कि लगभग छियालीस हज़ार से ज़्यादा जो लोग हैं उन्होंने अपने पैसे के लॉस होने का रिपोर्ट किया है। और टोटल अगर हम लोग बात करें ओवर वैल्यू इन छियालीस हज़ार लोगों की लेके, तो वो होती है आपको वन बिलियन डॉलर से ज़्यादा। कब तक की ये बात की जा रही है, तो लास्ट ईयर तक की बात की जा रही है, मतलब दो हज़ार इक्कीस तक की बात की जा रही है। Cryptocurrency स्कैम में इतनी सारी जो चीज़ें हैं वो हुई है। तो चलो फ्रेंड्स अब इसी के ऊपर ये सारी रिपोर्ट है, मैं इसे करता हूँ हाईलाइट, अगर देखना है तो आप देख लो सेम चीज़ें जो मैंने अभी जस्ट आपको ऊपर में बताई है। तो बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज़ और इंक्लूड किया गया है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो टॉप cryptocurrency या पीपुल ने जिस तरह से बताया कि जिसको उन्होंने यूज किया पे करने के लिए स्कैमर्स को, वो कौन कौन से थे, तो बिटकॉइन थे, टीथर थे और ईथर थे। तो इस तरह से मतलब ये टॉप cryptocurrency है जिसके थ्रू इनके साथ स्कैम हुआ या जिसके थ्रू उन सभी स्कैमर्स ने इनको ठगा। तो फ्रेंड्स बात करें यहाँ पे तो यू ए ई के जो चैरिटेबल फाउंडेशन है उन्होंने रिसीव किया अप्रूवल, उनको अप्रूवल मिली है कि वो एक्सेप्ट कर सकते हैं crypto को डोनेशन के तौर पे। तो फ्रेंड्स हम नीचे आएंगे, फटाफट से इसे कवर करेंगे। तो यहाँ पर देखो ये जो अल जलीला फाउंडेशन है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का जो एक चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, इनको रिसेंटली इन्होंने मतलब अनाउंसमेंट की है कि इनको जो है परमिशन जो है cryptocurrency को डोनेशन के तौर पे एक्सेप्ट करने के तौर पे परमिशन इनको दे दिया गया है। तो चलो अब यहाँ पे इसी को यहाँ पर मतलब इतना ही रहने देते हैं।
तो फ्रेंड्स बात करें इस अपडेट के ऊपर तो यहाँ पे बोला जा रहा है एक लोकल बिटकॉइंस यूजर करके, मतलब ऐसा कुछ है जिसको गिल्टी पाया गया, दोषी ठहराया गया है, वो एक क्या कर रहे थे तो अनलाइसेंस crypto बिजनेस को रन कर रहे थे। ये जो लोकल बिटकॉइंस है इस तरह करके एक अनलाइसेंस crypto बिजनेस को रन कर रहे थे, जिसके तौर पे उनको दोषी ठहराया गया और उनको पाँच साल तक की जो है जेल में सज़ा सुनाई गई, मतलब पाँच साल तक की उनको जेल में सज़ा काटनी होगी। तो यहाँ पर देखो ये जो cryptocurrency ट्रेडर है इसने क्या किया तो कन्विक्ट पाया गया है कि ये ऑपरेट कर रहा था एक अनलाइसेंस्ड मनी ट्रांसमिटिंग बिजनेस, जिसमें ये यूज कर रहा था लोकल बिटकॉइंस एंड पॉक्सोल करके, और इसको पाँच साल तक की जो है सज़ा दी गई है। और यहाँ पे फाइन की बात करें तो दो लाख पचास हज़ार डॉलर मैक्सिमम फाइन हो सकता है। तो फ्रेंड्स अब बात करें यहाँ पर तो ये फिर से आपको ले ऑफ मतलब जॉब से निकालने वाली आपको अपडेट है। तो टू टी एम ग्रुप जो है parent company of मर मर्काडो बिटकॉइन, इसका ये हिस्सा है, जिसने क्या किया है तो नाइन्टी वर्कर्स को अमीड मार्केट कूल डाउन, जिस तरह से मार्केट की अभी सिनारियो बनी हुई है उस कारण से इन्होंने जॉब से उन्हें निकाल दिया है। तो फ्रेंड्स अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखो जो लताम यूनिकॉर्न और पेरेंट कंपनी मर्काडो बिटकॉइन है, यही है आपको टू टी एम ग्रुप, जो कि आपको एक लताम बेस्ड cryptocurrency exchange है, इसने अनाउंस किया है कि ये क्या कर रहा है तो सीरीज ऑफ जो है मतलब जॉब जो है लोगों का वो निकाल रहा है करंट मार्केट के कारण से। तो बस बात यहाँ पर तो सब चीज़ समझ में आई गई होगी, तो यहाँ पर भी ज़्यादा टाइम फिर हम लोग नहीं देते हैं और बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। और आए दिन ये पहली बार खबर आप लोगों ने इस तरह से नहीं देखा है, काफ़ी सारी पॉपुलर एक्सचेंजेज है जिसका नाम आप लोगों ने सुन रखा है पहले से, इसका तो नहीं भी सुना होगा, उसने भी अपने एम्प्लॉयज़ को निकाला है। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले अपडेट के ऊपर तो यहाँ पर बोली जा रही है कि एक न्यूली पब्लिश्ड बुक है, नई एक पब्लिश हुई बुक है जो दावा करती है to tell the real story behind mysterious bitcoin creator, कि जो रहस्यमयी बिटकॉइन क्रिएटर है उनके पीछे की या उनके बारे में जो रियल स्टोरी उनके पीछे की क्या रही है या क्या है उस बुक में बताई गई है, ऐसा ये बुक दावा करता है। तो फ्रेंड्स इसी के ऊपर ये अपडेट है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि पिछले तेरह साल की अगर बात करें तो a great number of individuals have claimed to be the inventor of bitcoin, कि पिछले तेरह सालों में बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे इंडिविजुअल ने ये दावा कर चुका है कि वही है बिटकॉइन के inventor, but no single person has been able to prove this to the greater crypto community. लेकिन ये जो अभी तक का महान crypto कम्युनिटी बन चुका है इसमें किसी ने भी प्रूफ नहीं दे पाया या फिर किसी ने ये साबित नहीं कर पाया कि वही एक्चुअल में जो है बिटकॉइन का इन्वेंटर है। तो अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि at the end of August twenty nineteen दो हज़ार उन्नीस में एक जो मार्केटिंग और पब्लिक रिलेशंस पी आर एजेंसी है उसने पब्लिश किया प्रेस में जो रिलीज की कि वो क्या कर रहे हैं तो फीचर कर रहे हैं a man from Pakistan who claimed he invented bitcoin, जिसने दावा किया कि वो क्या किया है, जो कि आदमी पाकिस्तान से बिलोंग करता है, कि उसने बिटकॉइन को इन्वेंट किया है।
While the Pakistani Bilal Khalid provided no proof, जबकि इन्होंने भी जो है प्रूफ नहीं दे मतलब दे पाया। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो public relations agency founder recently जो है इन्होंने पब्लिश की है फाइंडिंग सतोशी। अब ये जो है एक बुक है जिसमें बोला जा रहा है कि रियल स्टोरी जो है मिस्टीरियस बिटकॉइन क्रिएटर सतोशी ना, नाकामोटो उनके बारे में है, और ये दावा करता है कि उनके बारे में मतलब रियल स्टोरी, यही चीज़ यहाँ पे बस बोली जा रही है कि इनके बारे में रियल स्टोरी यहाँ पे डाली गई है। तो यही सारी चीज़ें थी कि पहले भी बहुत सारे लोगों ने बोला है इस तरह से चीज़ें, और रिसेंट में बोला जाए तो दो हज़ार उन्नीस में आपको ये जो पाकिस्तानी वाले शख्स हैं इन्होंने दावा किया था, लेकिन इन्होंने प्रूफ प्रोवाइड नहीं कर पाया था। और उसके बाद से फिर जो ये आपको एजेंसी है इसने एक बुक निकाली जिसका नाम है फाइंडिंग सतोशी, और ये दावा करती है कि ये जो रियल स्टोरी है आपको बिटकॉइन क्रिएटर के उसके बारे में ये सब कुछ बताई है इस बुक में। तो चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले अपडेट के ऊपर, तो यहाँ पर जो रिपोर्ट निकल कर आ रही है कि जो रिप्पल के सी ई ओ हैं उन्होंने बोला, मतलब एक तरह से हिंट दिया कि फ्यूचर में क्या होगा, मर्जर होगा और एक्विजिशंस होंगे। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे आते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में बात करें तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि while visiting the World Economic Forum event in Davos. अब जैसे कि इन्होंने विजिट किया था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो कि अभी हाल फिलहाल में डाउस के अंदर में हुआ था, तो Republic lab sorry Ripple lab के जो सी ई ओ हैं उन्होंने डिस्कस की अपने फर्म के ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में, उसके अलावा क्रिप्टो कम्युनिटी के जो डाउनटर्न चल रही है इसके बारे में, और यहाँ पर इन्होंने अपने फ्यूचर को लेकर कुछ बात की, मतलब अपने वही रिपल लैब के फ्यूचर को लेकर बात की और मर्जर और इक्विजिशंस के बारे में बात की। तो मर्जर आपको पता होगा, मतलब दो अगर कंपनी जो है बाद में चल के एक कंपनी बन जाए, जैसे आपको पता है वोडा और आइडिया अभी भी बने हुए हैं, तो उसी तरह से ये हो गई मर्जर। एक्विजिशंस मतलब ये हो गया कि मैं मेरा कोई कंपनी एम नाम का है और आपका कोई कंपनी एन नाम का है, तो मैं आगे चल के आपके कंपनी को एक्वायर कर लूँ, आपके कंपनी को ले लूँ, तो ये हो गया एक्विजिशंस। तो फ्रेंड्स यही सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने बोला है रिपल के रिगार्डिंग में कि आने वाले टाइम में ये लोग फ्यूचर में मर्जर कर सकते हैं, एक्विजिशन कर, कर सकते हैं। और नीचे में अब इसी के बारे में बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं जिसे उतना पढ़ने की जरूरत हम लोग की नहीं है। तो चलो फ्रेंड्स I hope आप सभी को वीडियो हमेशा की तरह अच्छा लगा होगा, तो लाइक एक कर दो और फटाफट से Subscribe करो अगर अभी तक चैनल पर मतलब क्या कहते हैं अगर नए हो और वीडियोस देखते हो अभी Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लो। टेलीग्राम अभी तक ज्वाइन नहीं किया हो तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। तो फ्रेंड्स चलो अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।